हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं vertigo की, ठीक है। तो vertigo तो हमको मालूम है क्या होता है कि चक्कर आना जिसको हम बोलते हैं। तो देखिए vertigo दो टाइप का होता है, Peripheral vertigo और सेंट्रल vertigo, ठीक है। और ये vertigo होता क्यों है मेनली, तो देखिए vertigo जो हमारा ईयर है ना, ईयर में हमारा दो फंक्शन होता है, एक हियरिंग होता है और दूसरा बैलेंस होता है, ठीक है। तो हियरिंग हमारा ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई करता है और बैलेंस वाला जो होता है ये हमारा वेस्टिबुलर फंक्शन होता है, जो कि सेमी सर्कुलर कैनाल और यहाँ पे यूट्रिकल और सेक्यूल प्रेजेंट होता है, ये करते हैं, ठीक है। तो ये वेस्टिबुलर फंक्शन जो होता है यही बैलेंस करता है और जब इसी में परेशानी आती है तो हमको vertigo देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखिए क्या बताया गया कि sensation of spinning while actually stationary, यानी पेशेंट जो होगा बिल्कुल स्टेशनरी होगा लेकिन उसको स्पिनिंग का सेंसेशन फील होगा, ठीक है। एक आदमी है कि गोल गोल घूम रहा है तब स्पिनिंग का सेंसेशन आ रहा है, तो वो vertigo नहीं होगा। Vertigo तब होगा कि जब आदमी बिल्कुल स्टेशनरी है और उसको स्पिनिंग का सेंसेशन फील हो रहा है, इसी को हम vertigo बोलते हैं, ठीक है। और ये vertigo जो होता है ये देखिए सब टाइप ऑफ डिजीनेस, तो ये डिजीनेस का सब टाइप है but distinct from light headedness, लेकिन ये लाइट हेडनेस से डिस्टिंक्ट है। यानी इसका क्या मतलब हुआ कि जैसे हमें कमजोरी होती है या ब्लड सर्कुलेशन कम होता है उस टाइम पे चक्कर आता है, वो चक्कर vertigo नहीं होगा, ठीक है। उसी को बताया गया कि ये डिजीनेस का तो सब टाइप है लेकिन ये जो लाइट हेडनेस है इसका सब टाइप नहीं है या इससे इसका कोई रिलेशन नहीं है, बिल्कुल अलग है, ठीक है। तो ये वेस्कुलर चेंजेस की वजह से आता है, जैसे ब्लड प्रेशर डाउन हो गया या कमजोरी हुई तब उसमें हमको ये देखने को मिलता है। और vertigo जब होता है यानी जब हमको ये हमारा जो वेस्टिबुलर फंक्शन जो है, जो वेस्टिबुलर पार्ट है ईयर का, इसमें प्रॉब्लम होती है तब हमको vertigo देखने को मिलता है। तो यहाँ इसमें भी हमें परेशानी देखने को मिल सकती है या हो सकता है सेंट्रल vertigo भी देखने को मिले। अभी सेंट्रल vertigo और Peripheral vertigo क्या है हम बताते हैं। तो देखिए सबसे पहले बताया गया कि peripheral vertigo is more common than central vertigo. तो Peripheral vertigo क्या होता है कि ये जो हमारे वेस्टिबुलर फंक्शन है, इनर ईयर का जो प्रॉब्लम है, इसमें अगर प्रॉब्लम आ रही है तो ये इसी को हम बोलते हैं Peripheral vertigo, और ये ज़्यादा कॉमन है देन सेंट्रल vertigo को। सेंट्रल vertigo क्या है अभी हम बात करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्या vertigo का ओवरऑल, और उसके बाद फिर Peripheral vertigo क्या होता है, तो देखिए due to inner ear pathologies. तो इनर ईयर की पैथोलॉजी, ये देखिए हमने इनर ईयर बना रखा है, इसकी पैथोलॉजी की वजह से हमको Peripheral vertigo देखने को मिलता है, such as semi circular canal debris, जैसे सेमी सर्कुलर कैनाल की डिब्रीज है। तो ये सेमी सर्कुलर कैनाल की डिब्रीज क्या, तो देखिए बिनाइन प्रोक्सिमल पोजिशनल vertigo, जिसको हम BPPV बोलते हैं, ठीक है। तो इसी को हम बोलते हैं बिनाइन प्रॉक्सिमल पोजिशनल vertigo. तो देखिए इस नाम से भी पता चल रहा है कि ये बिनाइन होगा और प्रॉक्सिमल होगा, यानी ये एपिसोडिक होगा और पोजीशन, जब पोजीशन चेंज होगी ना तभी vertigo देखने को मिलता है। तो इसकी फिजियो क्या है हम बता देते हैं। तो देखिए ये जो हमारी सेमी सर्कुलर कैनाल है ना, ये देखिए सेमी सर्कुलर कैनाल, और ये देखिए ये हमारे यूट्रिकल और ये सेक्यूल है, ठीक है। तो यूट्रिकल और सेक्यूल में हमारे ओटोलिथ प्रेजेंट होता है। ओटोलिथ ये क्या होता है, ये कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल्स होते हैं, ठीक है। तो एक ओटोलिथ जो होता है ये इसमें प्रेजेंट होता है, लेकिन किसी, किसी वजह से ये जो है मूव करके ना इसमें चला जाता है, ठीक है। तो देखिए ये मूव करके कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल देखिए ये जो सेमी सर्कुलर कैनाल्स है ना तीन, इसमें से किसी में भी जा सकता है। लेकिन देखिए सबसे ज़्यादा नीचे जो होती है ना ये पोस्टीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल होती है। इसी वजह से ये जो ऑटोलिथ है, देखिए यहाँ पे ऑटोलिथ, ये ऑटोलिथ सबसे ज़्यादा डिसलोकेट इसी पोस्टीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल में होने का चांस रहता है। तो जब इसमें चला जाता है ना तो इसको जब सर हिलाते हैं या हल्का फुल्का भी हम मूवमेंट करते हैं ना, तो ये यहाँ पे जो एंडोलिम्फ प्रेजेंट है ना इसको स्टिमुलेट करता है बहुत तेज़, और इसी वजह से चक्कर आता है, ठीक है। तो ये पोजिशनल है, यानी आप पोजीशन जब चेंज करेंगे ना तभी हमको vertigo देखने को मिलेगा। और प्रॉक्सिमल कभी कभी होगा, हमेशा नहीं। सर हिलाए, चक्कर आया, फिर थोड़ी देर बाद ये खत्म हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा बिनाइन प्रॉक्सिमल पोजिशनल vertigo. और ये मोस्ट कॉमन होता है पोस्टीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल में, यानी ये जो हमारा कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल है सबसे ज़्यादा कॉमन होता है कि ये पोस्टीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल में जाए। और पोस्टीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल क्या करेगी, वर्टिकल हमारा ये निस्टिग्मस कराएगी, ठीक है, वर्टिकल निस्टिग्मस, और ये vertigo कॉज कराएगी। और सेकंड मोस्ट कॉमन क्या होता है, तो देखिए ये है हमारी लेटरल सेमी सर्कुलर कैनाल, इसमें भी आ सकता है, और जब इसमें आएगा तो ये हमारा हॉरिजॉन्टल निस्टिग्मस कराएगा, ठीक है। तो ये हो गया। तो वही बताएगा कि due to inner ear pathology such as semi circular canal debris, तो सेमी सर्कुलर कैनाल डिब्रीज में हम बता दिए कि यहाँ पे ये जो ऑटोलिथ है ये मूव कर जाता है हमारे सेमी सर्कुलर कैनाल में, इसी को हम बिनाइन प्रॉक्सिमल पोजिशनल vertigo बोलते हैं। और इसमें देखिए एक चीज़ हम बता दें, तो ये इसमें हम बता दें कि ये vertigo तो इसमें होगा और हियरिंग लॉस नहीं होगा, और ये कब अकर होगा तो विद चेंज ऑफ पोजीशन, जब पोजीशन चेंज होगी ना तभी हमको देखने को मिलेगा। तो बिनाइन प्रॉक्सिमल पोजिशनल vertigo का ये क्लासिकल फीचर है कि पोजीशन जब चेंज होगा तभी होगा, और इसमें सिर्फ vertigo होगा और हियरिंग लॉस नहीं होगा। तो ये एक कैटेगरी हो गई। और दूसरा देखिए Vestibular neuritis, Vestibular neuritis में भी हमको Peripheral vertigo देखने को मिलता है। तो Vestibular neuritis होता क्या है कि जो हमारे ये यहाँ से देखिए ये जो हमारे वेस्टिबुलर है इससे जो नर्व निकलती है जिसको हम वेस्टिबुलर नर्व बोलते हैं, तो वेस्टिबुलर नर्व के दो पार्ट होते हैं, ठीक है, सुपीरियर पार्ट होता है एक इन्फीरियर। तो इन्फीरियर वाला जो होता है देखिए हमारे ये जो है पोस्टीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल से निकलता है और सेक्यूल से निकलता है, और ये सुपीरियर पार्ट जो होता है ये हमारे सुपीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल और लेटरल सेमी सर्कुलर कैनाल से निकलता है। तो ये सुपीरियर वेस्टिबुलर नर्व है और ये इन्फीरियर वेस्टिबुलर नर्व है, और दोनों मिलके ये जो है ये वेस्टिबुलर नर्व बनाती है, यानी वेस्टिबुलर नर्व का ट्रक बनाती है। तो इस नर्व में कहीं परेशानी अगर हो गई, ठीक है, तो इस वजह से भी हमको vertigo देखने को मिलेगा। इसी को हम बोलते हैं Vestibular neuritis. तो देखिए यहाँ पे हमने लिख भी रखा है कि सडन ऑनसेट, तो देखिए ये सडन होगा, ठीक है, sudden onset continuous vertigo with absolute hearing. तो इसमें भी हियरिंग जो होगी वो बिल्कुल एब्सोल्यूट होगी, बस यहाँ पे क्या होगा सडन ऑनसेट होगा और कंटिन्यूअस vertigo होगा। और यहाँ पे देखिए एपिसोडिक हो रहा था, एपिसोडिक इसलिए हो रहा था क्योंकि ये जब ये ऑटोलिथ यहाँ सेटल हो जा रहा था उसके बाद ये हमारा vertigo खत्म हो जा रहा था। लेकिन Vestibular neuritis में यहाँ पे कंटिन्यूअस हमको vertigo देखने को मिलेगा और इसमें भी हियरिंग इंटैक्ट रहेगी, ठीक है। तो ये दोनों में हमको डिफरेंस करने का पता चल गया। और तीसरा देखिए मीनियर्स डिजीज के बारे में बताया गया, तो ये मीनियर्स डिजीज भी Peripheral vertigo काज करती है। तो तीन बताया गया, benign paroxysmal positional vertigo, vestibular neuritis और मीनियर्स डिजीज। तो इन दोनों के बारे में बात कर चुके हैं और मीनियर्स डिजीज के बारे में देखिए यहाँ पे बताया भी गया है। तो मीनियर्स डिजीज होता क्या है, तो ये देखिए ये जो हमारा है एंडोलिम्फ प्रेजेंट होता है इसमें, ठीक है, कॉकलिया में प्रेजेंट होता है और इसमें प्रेजेंट होता है, ठीक है, यूट्रिकल और सेक्यूल में। तो यहाँ पे एंडोलिम्फ प्रेजेंट होता है और ये मोस्टली होता क्यों है मीनियर्स डिजीज, तो या तो ये एंडोलिम्फ जो है इसका प्रोडक्शन बढ़ जाता है या इसका सिक्रीशन जो होता है यानी इसका रिमूवल वो कम हो जाता है, इस वजह से यहाँ पे स्वेलिंग आ जाती है, ठीक है। जब यहाँ पे स्वेलिंग आएगी तो हमको चक्कर देखने को मिलेगा यानी vertigo देखने को मिलेगा, ठीक है। तो जब इसका प्रोडक्शन बढ़ गया इस वजह से भी देखने को मिलेगा और हो सकता है इसका रिमूवल जो है वो भी ना हो पाए तो इस वजह से भी ये ज़्यादा देखने को मिलेगा, तभी हमको मीनियर्स डिजीज देखने को मिलेगा। और इसी को हम बोलते हैं एंडोलिम्फेटिक हाइड्रॉप्स। देखिए इसमें एंडोलिम्फ बढ़ जाएगा, इसी वजह से इसको हम बोलते हैं एंडोलिम्फेटिक हाइड्रॉप्स। तो देखिए वही है कि increase endolymph in inner ear, inner ear में एंडोलिम्फ बढ़ जाएगा। अब एंडोलिम्फ बढ़ने का वही दो चांस है कि प्रोडक्शन इंक्रीज हो या तो रिमूवल कम हो जाए, ठीक है। तो ये हुआ। और इसमें तीन चीज़ देखने को मिलेगी। देखिए सबसे पहले ट्रायड ऑफ vertigo, तो ट्रायड देखने को मिलेगा किसका किसका, vertigo देखने को मिलेगा, सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस देखने को मिलेगा और टिनाइटिस देखने को मिलेगा। तो देखिए Peripheral vertigo में अभी तक हम दो की बात किए थे, बिनाइन प्रॉक्सिमल पोजिशनल vertigo और Vestibular neuritis. इन दोनों में हियरिंग लॉस हमको नहीं देखने को मिल रहा था, लेकिन मीनियर्स डिजीज में हियरिंग लॉस देखने को मिलेगा। और ये हियरिंग लॉस क्यों देखने को मिलेगा, तो हम बता दें हियरिंग लॉस इसलिए देखने को मिलेगा कि जब ये ना इसमें बहुत ज़्यादा एंडोलिम्फ प्रेजेंट हो जाएगा ना, एंडोलिम्फ भर जाएगा, तो ये जो एपेक्स है ना, कॉकलिया का एपेक्स, यहाँ पे ये रेप्चर कर जाएगी। तो यहाँ पे देखिए रीजनर्स मेम्ब्रेन प्रेजेंट होती हैं और ये देखिए स्केला वेस्टिबुलाई है, स्केला टिम्पेनाई है, ठीक है। तो ये स्केला मीडिया यहाँ पे हमारा एंडोलिम्फ प्रेजेंट होता है और एंडोलिम्फ में हमको मालूम है कि पोटेशियम बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, पोटेशियम इसमें ज़्यादा होता है और ये जो है हमारा पेरीलिम्फ इसमें सोडियम ज़्यादा होता है। लेकिन जब ये बहुत ज़्यादा भर जाएगा ना तो एपेक्स पे ये रीजनर्स मेम्ब्रेन जो है ये रेप्चर कर जाएंगी। रेप्चर करने की वजह से यहाँ से सोडियम इधर आ जाएगा और पोटेशियम इधर चला जाएगा। जब सोडियम इधर आएगा तो ये ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई को डैमेज कर देगा और ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई को जब डैमेज करेगा तो हमको सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस देखने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये जब बराबर हो जाएगा ना, जब ये रीजनर्स मेम्ब्रेन ऐसे ऐसे करके जब फट गई और जब दोनों तरफ के बराबर हो गए, फिर ये रीजनर्स मेम्ब्रेन जो होती है ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाती है और जब ऑटोमेटिक कनेक्ट होती है तो ये सारे फंक्शन सही हो जाते हैं। इसी वजह से इसमें क्या होता है कि ये 20 मिनट से 24 आवर तक ही रहता है, इससे ज़्यादा इसकी ड्यूरेशन नहीं हो सकती, ठीक है। तो मीनियर्स डिजीज़ के बारे में पता चला कि इसको इंडोलिम्फेटिक हाइड्रॉप्स भी बोलते हैं और इसमें एंडोलिम्फ इनर ईयर में बढ़ जाता है और इसमें vertigo तो देखने को मिलेगा ही, क्योंकि जब ये बढ़ेगा तो यहाँ पे जाके इसको स्टिमुलेट करेगा, जिसकी वजह से हमको vertigo देखने को मिलेगा। और ये जब इनर ईयर के कॉकलियर पार्ट में आएगा तो यहाँ पे ये रीजनस मेम्ब्रेन को रप्चर कर देता है, जिसकी वजह से ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई डैमेज हो जाती है। और जब ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई डैमेज हुई, इधर से सोडियम आया तो इसके फंक्शन को डिस्टर्ब किया, इस वजह से हमको सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस भी देखने को मिलेगा। तो Peripheral vertigo में हमने दो की जो बात की थी, BPPV की और Vestibular neuritis की, इन दोनों में हियरिंग बिल्कुल इंटैक्ट थी। और मीनियर्स डिजीज़ की अब बात की तो मीनियर्स डिजीज़ में हमको हियरिंग प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो देखिए यहाँ पे है कि ट्रायड में vertigo देखने को मिलेगा, सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस देखने को मिलेगा और टेनाइटस भी देखने को मिलेगा। टेनाइटस क्या होता है कि जैसे टिन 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 की आवाज़ आना, कि कान में ऐसे अपने आप टिन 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 की आवाज़ आएगी, तो ये टेनाइटस भी हमको देखने को मिलेगा। तो ये मेनियर्स डिजीज़ के फीचर हैं, ठीक है। और इसको हम इस तरह से याद रख सकते हैं, मेंस वियर वेस्ट। तो देखिए मेन से क्या है, मीनियर्स डिजीज, और वेस्ट से देखिए ये vertigo हमको देखने को मिलेगा, एस से हो गया हमारा सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस और टी से हो गया हमारा टीनाइटिस, ठीक है। तो ये हमको देखने को मिलेगा मीनियर्स डिजीज में। तो मीनियर्स डिजीज हमारा कंप्लीट हुआ। और एक चीज़ और हम बता दें कि मीनियर्स डिजीज में हमको जो सबसे पहले देखने को मिलता है ना कि ये vertigo देखने को मिलता है, vertigo देखने को मिलेगा और उसके बाद फिर इधर आएगा, बढ़ेगा और यहाँ पे जाके रीजनल मेम्ब्रेन रप्चर होगी और फिर हमें सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस देखने को मिलेगा। तो ये मीनियर्स डिजीज में देखने को मिला। लेकिन एक चीज़ और बताएं, कभी-कभी क्या होता है कि यहाँ से जो ये क्रिस्टल्स होते हैं ना ऑटोलिथ, ये जाके यहाँ प्रेजेंट हो जाते हैं और जब क्रिस्टल्स यहाँ जाके प्रेजेंट हो जाते हैं ना, इसको ब्लॉक कर देते हैं, तो इसमें प्रेशर पहले बढ़ता है, ठीक है। इसमें जब प्रेशर बढ़ेगा ना तो ये यहाँ पे हमको ये चीज़ यहाँ पे ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई डैमेज देखने को मिलेगी। इस वजह से सबसे पहले इसमें हियरिंग लॉस देखने को मिलेगा, फिर अचानक जो है ना ये जो ऑटोलिथ यहाँ पे ब्लॉक किया था ये ऑटोलिथ हट जाएगा और फिर ये सारी चीज़ें सही हो जाएंगी, या इधर ऑटोलिथ बहुत तेज़ आएगा तो यहाँ पे vertigo देखने को मिलेगा। तो नॉर्मल कंडीशंस में मीनियर्स डिजीज में क्या होता है कि पहले यहाँ पे प्रेशर बढ़ेगा, इस वजह से पहले vertigo देखने को मिलेगा, बाद में यहाँ पे प्रेशर बढ़ेगा, इस वजह से बाद में हमको हियरिंग लॉस देखने को मिलेगा। ये हमारा मीनियर्स डिजीज में देखने को मिलता है। लेकिन कभी-कभी जब यहाँ पे ब्लॉकेज हो जाता है तो पहले ये वाला पार्ट डैमेज होता है, इस वजह से पहले हियरिंग लॉस देखने को मिलेगा और बाद में जब ये खुलता है अचानक तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रेशर बनता है, इस वजह से vertigo देखने को मिलता है। तो इसको हम रिवर्स मेनियर्स बोलते हैं या इसी को हम लर्मॉय सिंड्रोम भी बोलते हैं, ठीक है। तो लर्मॉय सिंड्रोम और मीनियर्स डिजीज, इसमें हमको फर्क आ जाना चाहिए। तो मीनियर्स डिजीज ये हो गया और रिवर्स मीनियर्स डिजीज इसको हम लर्मॉय सिंड्रोम को बोलते हैं। तो ये तीनों को हम बहुत अच्छे से क्लियर कर दिए। और उसके बाद फिर देखिए फाइंडिंग क्या होती है, finding mixed horizontal torsional nystagmus never purely torsional और वर्टिकल। तो यहाँ पे जो फाइंडिंग होगी ना Peripheral vertigo में, तो देखिए बताया गया कि ये फाइंडिंग होगी ये मिक्स होगी और हॉरिजॉन्टल टॉर्सिनल निस्टिगमस देखने को मिलेगा। तो हॉरिजॉन्टल टॉर्सिनल निस्टिगमस इसलिए देखने को मिलेगा क्योंकि यहाँ पे देखिए जो तीनों सेमी सर्कुलर कैनाल है ना, इन तीनों में प्रॉब्लम आएगी। लेकिन देखिए सबका क्या है, ये देखिए सुपीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल जो है ना, ये सुपीरियर रेक्टस को स्टिमुलेट करती है और सुपीरियर रेक्टस देखिए इस डायरेक्शन में मूवमेंट कराती है, ये दोनों डायरेक्शन में, ठीक है। और पोस्टीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल को भी स्टिमुलेट करेगी और पोस्टीरियर सेमी सर्कुलर कैनाल देखिए ये इस डायरेक्शन में क्या आई बॉल को मूवमेंट कराती है, ठीक है, देखिए ये, ठीक है। और लेटरल सेमी सर्कुलर कैनाल देखिए ये मीडियल रेक्टस को स्टिमुलेट करती है, इस वजह से सिर्फ इस डायरेक्शन में कराएगी। तो देखिए अब ये इस डायरेक्शन में करा रही है और ये जो है इस डायरेक्शन में करा रही है। इस वजह से देखिए ये दोनों कंपोनेंट कैंसिल हो जाएगा और हमको जो है सिर्फ ये वाला कंपोनेंट देखने को मिलेगा। तो इसी वजह से हमको सिर्फ हॉरिजॉन्टल टॉर्सिनल निस्टिग्मस देखने को मिलेगा और वर्टिकल नहीं देखने को मिलेगा। तो यही देखिए नेवर प्योरली टॉर्सिनल और वर्टिकल, तो प्योरली टॉर्सिनल या प्योरली वर्टिकल हमको नहीं देखने को मिलेगा। उसका रीज़न क्या है यहाँ पे हम बता दिए, ठीक। तो ये हो गया। और that does not change direction and is suppressible with visual fixation. और यहाँ पे फिर बताया जा रहा है कि Peripheral vertigo में और क्या होगा कि डायरेक्शन के साथ ये चेंज नहीं होगा, कि मतलब ये जो है अगर एक तरफ का है ना तो राइट <coughs> vertigo अगर है राइट तो ये राइट ही देखने को मिलेगा और लेफ्ट है तो लेफ्ट ही देखने को मिलेगा, डायरेक्शन के साथ चेंज नहीं होगा। और ये सप्रेस हो जाएगा विजुअल फिक्सेशन के साथ। अगर हम विजुअल फिक्सेशन करते हैं यानी आँख को एक जगह वो कर देते हैं तो आँख पे एक जगह इसका फोकस बनेगा, ठीक है, फोबिया सेंट्रलिस पे, और इस वजह से यहाँ पे हमको ये चीज़ सप्रेस देखने को मिलेगी। तो ये हो गया हमारा Peripheral vertigo. तो Peripheral vertigo में देखिए हमने क्या बात की, हम पहले बताया कि ये तीन टाइप के होते हैं। बिनाइन प्रॉक्सिमल पोजिशनल vertigo, इसमें हम बता दिए कि यहाँ पे जो प्रॉब्लम आती है वो यहाँ ऑटोलिथ जो होता है ये चला जाता है हमारे mostly posterior semi circular canal में या तो लेटरल सेमी सर्कुलर कैनाल में, ठीक है। तो ये हो गया। और दूसरा जो होता है Vestibular neuritis, इसमें हम बताया वेस्टिबुलर नर्व जो होती है वो कंप्रेस हो जाती है, चाहे सुपीरियर डिवीजन हो या इंफीरियर डिवीजन हो या ट्रंक हो, कोई भी हो, ठीक है। लेकिन इन दोनों में कॉमन चीज़ क्या है कि हियरिंग बिल्कुल इंटैक्ट रहेगी। और उसके बाद Meniere disease की हम बताएं कि Meniere disease में क्या होता है कि एंडोलिम्फेटिक हाइड्रोप्स जिसको हम बोलते हैं कि इसमें एंडोलिम्फ जो होता है इन एरिया में बढ़ जाता है। दो वजह होती है, एक की प्रोडक्शन बढ़े, दूसरा की इसका रिमूवल घट जाए। और ये जो होता है सबसे पहले हमें vertigo कॉज कराता है, यानी वेस्टिबुलर फंक्शन को लॉस करता है, बाद में जो होता है ये कॉज करता है हियरिंग लॉस, ठीक है। लेकिन इसमें हियरिंग लॉस और vertigo और टिनाइटस ये तीनों प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इसी के ट्राइड को हम बोलते हैं, ठीक है, इसको बोलते हैं कि Meniere disease का ट्राइड। तो ये तीनों देखने को मिलेंगे। और Meniere disease का उल्टा हम बताएं कि लेमरॉय सिंड्रोम होता है। लेमरॉय सिंड्रोम में क्या होता है कि ऑटोलिथ यहाँ प्रेजेंट हो जाता है, जिसकी वजह से प्रेशर पहले यहाँ बढ़ता है और ये जो है पहले डिसफंक्शन होता है, यानी हियरिंग पहले डिसफंक्शन होगा और बाद में वेस्टिबुलर फंक्शन डिस, हाँ, डिसफंक्शन होगा। इस वजह से इसको हम लेरमॉय सिंड्रोम या reverse Meniere disease बोलते हैं। ये हो गया। और Peripheral vertigo की कुछ खास चीज़ें वो यहाँ पे बताई गई कि यहाँ पे हॉरिजॉन्टल निस्टिग्मस देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल निस्टिग्मस क्यों देखने को मिलेगा हम बता दिए। और ये नेवर प्योरली टॉर्सिनल, तो ये प्योरली टॉर्सिनल भी नहीं होगा और प्योरली वर्टिकल भी नहीं होगा, तो ये दोनों इसको कैंसिल कर देंगे, इस वजह से ऐसा बताया गया। और उसके बाद फिर बताया गया कि ये डायरेक्शन जो होगी इसकी ये बिल्कुल फिक्स होगी। तो यहाँ पे देखिए हम Peripheral vertigo के बारे में थोड़ा लिख दिए। देखिए इसमें लेटेंसी होती है, यानी फ़ौरन ये देखने को नहीं मिलेगा, बल्कि 10 से 20 सेकंड बाद देखने को मिलेगा। और ड्यूरेशन इसकी जो होती है Peripheral vertigo में निस्टिग्मस की, ये 1 से 1.5 मिनट की होती है। और इसका ड्यूरेशन जो मीन्स इसका जो डायरेक्शन होता है निस्टिग्मस का वो फिक्स होता है, ये हम यहाँ बता दिए। तो इस तरीके से हमारा Peripheral vertigo कंप्लीट हुआ। अब हम बात करते हैं सेंट्रल vertigo की।